हेलो एवरीवन, जैसे कि थंबनेल के अनुसार मैं बता दे रहा हूँ कि SiS विशेष भर्ती अभियान जिला बोकारो के लिए भर्ती आ चुका है। Security and intelligence services India limited के लिए। तो आपको मैं ये डिटेल में बताने जा रहा हूँ, तो आप ध्यान से सुने और ख़ुद भी पढ़ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत सरकार के पसारा अधिनियम 2005 के अंत अंतर्गत सुरक्षा कर्मी की भर्ती। अब क्या क्या योग्यता होना चाहिए यो वो बता देता हूँ। दसवीं पास सुरक्षा जवान, जो सुरक्षा जवान होगा उसके लिए दसवीं पास होना चाहिए। जो सुपरवाइज़र के लिए अप्लाई करेंगे उसको बारहवीं पास होना चाहिए। और जो जीटीओ सुरक्षा अधिकारी जीटीओ होगा उसके लिए स्नातक पास होना चाहिए। जो सुरक्षा अधिकारी जीटीओ के लिए अप्लाई करेंगे उसको स्नातक पास होना ज़रूरी है। अब सभी सभी के लिए उम्र होना चाहिए 20 से 36 वर्ष। सभी पोस्ट के लिए 20 से 36 वर्ष होना चाहिए। वज़न होना चाहिए चौवन किलो, चौवन किलो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए किसी भी पोस्ट के लिए, चाहे सुरक्षा जवान हो, सुपरवाइज़र हो या फिर सुरक्षा अधिकारी जीटीओ क्यों ना ही हो। चौदह नहीं नहीं चौवन किलो से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऊंचाई सुरक्षा जवान के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना ही चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर सुरक्षा जवान के लिए। और जो सुपरवाइज़र के लिए अप्लाई करेंगे उसको 170 सेंटीमीटर होना चाहिए और उसका भी वज़न चौवन किलो होना चाहिए। और जो वेत वेतनमान जो मिलेगा वो राज्य सरकार के न्यूनतम वेतन अधिनियम के अंतर्गत अंतर्गत एवं अन्य भत्ता अतिरिक्त के रूप में मिलेगा। अब SiS के द्वारा आपको क्या क्या सुविधा मिलेगी वो बता दे रहा हूँ। सरकारी पेंशन, विधवा पेंशन, पीएफ, मेडिकल सुविधा, ग्रेजुएटी, प्रमोशन भी है, मेस एवं मुफ्त आवास भी है। ये ये सुविधा दी जा रही है SiS के द्वारा। आवश्यक दस्तावेज, शिक्षानिक प्रमाण पत्र की छाया प्रतिलिपि एवं एक फ़ोटो के साथ रुपये, एक फ़ोटो के साथ अढ़ाई सौ रुपये के साथ जाना है, जहाँ जहाँ पे जिस जिस पर थाना में भर्ती है। मतलब कि आपको जितना भी जो जो जिसमें भर्ती लेना है उस सर्टिफिकेट का ओरिजिनल सर्टिफिकेट के साथ जेरॉक्स कॉपी भी लेके जाएं, एक फ़ोटो और अढ़ाई सौ रुपया लेके ही जाएं, ताकि वहाँ पे आपको फॉर्म भरना मिलेगा। अढ़ाई सौ रुपया जमा करोगे तब, और एक फ़ोटो और साथ में जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसका जेरोक्स। अब कहाँ कहाँ है उसका भर्ती का स्थान बता दे रहा हूँ और तारीख बता दे रहा हूँ। देखिए, भर्ती स्थान लेफ्ट साइड लिखा हुआ है, बाएं साइड, और तिथि राइट साइड। तो अब शुरू करता हूँ। बेरमो थाना परिसर में ग्यारह सात दो हज़ार उन्नीस को है। गोमिया थाना परिसर में बारह सात दो हज़ार उन्नीस को है। आपका जो थाना नज़दीक पड़े उसी थाना में चले जाए। ये सिर्फ आप देख सकते हैं, चंद्रपुरा थाना परिसर तेरह सात दो हज़ार उन्नीस को है। चंदन चंदन क्यारी थाना में पंद्रह सात दो हज़ार उन्नीस को है। और नवाडी थाना परिसर में आपका है सोलह सात दो हज़ार उन्नीस को। पेटरवार थाना परिसर में है सत्रह सात दो हज़ार उन्नीस को। जरीडीह थाना परिसर में है अठारह सात दो हज़ार उन्नीस को। कसमार थाना परिसर में है उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस को। चास थाना परिसर में है बीस सात दो हज़ार उन्नीस को। तो ये इतना थाना में है SiS का भर्ती। अगर मेरा ये जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो मेरा चैनल को subscribe कर ले, साथ ही बेल घंटा का दबा दें ताकि नोटिफिकेशन आपके यहाँ जल्द ही पहुँच जाए आपके YouTube चैनल YouTube में। और साथ ही मेरे चैनल को अगर ब्लॉग में अगर अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर देना। Thank you. Okay, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।